अस्सलाम वालेकुम students, welcome to my YouTube channel. इस वीडियो में हम Class 8 मैथ की Exercise 1.21 को कंप्लीट सॉल्व करेंगे। तो आप वीडियो को आखिर तक देखें ताकि आपको कंप्लीट एक्सरसाइज की समझ आ सके। एक्सरसाइज को सॉल्व करने से पहले हम कुछ डेफिनेशंस पढ़ लेते हैं। Profit markup. Profit, when we deposit money into a bank, जब हम किसी बैंक में रकम को जमा करवाते हैं, डिपॉजिट करवाते हैं, the bank uses our money, तो बैंक हमारी रकम को इस्तेमाल करता है, रुपए को इस्तेमाल करता है। And in return pays an extra amount, और उसके बदले में हमें कुछ एक्स्ट्रा अमाउंट देता है, कुछ अजाफी रकम देता है, ठीक है। Along with our actual deposit, जो हम बैंक में रुपया जमा करवाते हैं उसके साथ हमें कुछ एक्स्ट्रा अमाउंट देता है bank. The extra money which the bank gives for the use of our amount is called profit on the deposit. तो जो बैंक हमें एक्स्ट्रा मनी देता है हमारी जो अमाउंट इस्तेमाल करने के बदले, उसको क्या कहते हैं? नफ़ा कहते हैं, ठीक है। तो जो हम कोई भी रकम बैंक में जमा करवाते हैं उसके इस्तेमाल करने के बदले में जो बैंक हमें अजाफी रकम देता है वो क्या होती है? नफ़ा होती है, ठीक है, वो होती है प्रॉफिट, ठीक है, ये आपने याद रखना है। और मार्कअप क्या है? Markup, when we borrow money from the bank to run a business, जब हम बैंक से रुपया उधार लेते हैं, रकम उधार लेते हैं, ठीक है, अपने बिजनेस को चलाने के लिए, the bank in return receive some extra amount along with the actual money given, तो बैंक वो रकम के बदले में कुछ एक्स्ट्रा अमाउंट हमसे लेता है, ठीक है। This extra money which the bank receives is known as markup. जो बैंक से हम उधार रकम लेते हैं उसके बदले में जो बैंक हमारे से एक्स्ट्रा इनकम लेता है वो क्या कहलाता है? मार्कअप कहलाता है, ठीक है। प्रिंसिपल अमाउंट क्या है? The amount we borrow or deposit in the bank is called principal amount. तो जो रकम हम बैंक से उधार लेते हैं या बैंक में जमा करवाते हैं उस रकम को क्या कहते हैं? प्रिंसिपल अमाउंट कहते हैं। उर्दू में इसे हम असल ज़र भी पढ़ते हैं, प्रिंसिपल अमाउंट को, ठीक है। The amount we बोरो, जो रकम हम उधार लेते हैं, or deposit in the bank, जो रकम हम बैंक से उधार लेते हैं या उसमें जमा करवाते हैं, is called principal amount, तो उसको हम प्रिंसिपल अमाउंट कहते हैं, ठीक है। इसके बाद प्रॉफिट या markup rate, the rate at which the bank gives share to its account holders is known as profit or markup rate, it is expressed in percentage. इसके बाद period, The time for which a particular amount is invested in a business is known as period. The time for which a particular amount, एक ख़ास रकम जो हम कुछ वक्त के लिए इन्वेस्ट करते हैं बिजनेस में, उसे क्या कहते हैं? पीरियड कहते हैं, टाइम पीरियड। ठीक है, टाइम कितना है, यानी कि कितना वक्त है, कितने साल के लिए है, एक साल के लिए है या दो साल के लिए। हम कोई भी रकम बैंक में जमा करवाते हैं या बैंक से लेते हैं, ठीक है, उसे क्या कहते हैं? पीरियड कहते हैं। तो ये चीज़ें आपने याद रखनी हैं। इसके बाद फार्मूला क्या है? Calculate the profit markup, the principal amount, the profit और मार्कअप रेट, the period. तो इन चार चीज़ों में से अगर हमने कोई भी चीज़ फाइंड करनी है तो ये उसका फार्मूला दिया हुआ है। For calculation of profit और मार्कअप we use the formula. तो ये फार्मूला है उसका, प्रॉफिट और मार्कअप इक्वल है आई के, इसको हम आई पढ़ते हैं, नफ़ा या मार्कअप को हम आई लिखते हैं। ठीक है, तो जो प्रिंसिपल अमाउंट होती है उसको हम पी लिखते हैं, और जो पीरियड होता है टाइम पीरियड, टाइम को हम टी से लिखेंगे और रेट को आर से लिखेंगे। ठीक है, तो ये आएगा I equal to P R T. ठीक है, ये आपने याद रखना है। अब हम क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व करेंगे। Find the profit on rupees forty thousand at the rate of three percent per year for four years. उसने कहा है फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ पर चार साल में तीन फीसद सालाना शरह से मुनाफा मालूम करें। तो रकम कितनी है? फोर्टी थाउजेंड। तो हमने इस पर नफ़ा मालूम करना है at the rate of three percent. Rate क्या है? थ्री परसेंट है, और टाइम कितना है? फोर इयर्स, चार साल। प्रॉफिट फाइंड करना है। प्रिंसिपल अमाउंट फोर्टी थाउजेंड, ठीक है, तो प्रिंसिपल अमाउंट कितनी है? प्रिंसिपल अमाउंट, प्रिंसिपल अमाउंट को हम पी से जाहिर करते हैं, रुपीज फोर्टी थाउजेंड, चालीस हजार रुपया क्या है? प्रिंसिपल अमाउंट है, जो रकम उसने बैंक में जमा करवाई है। ठीक है, उस पर हमने नफ़ा मालूम करना है। चार साल के लिए थ्री परसेंट, रेट क्या है? थ्री परसेंट। रेट को हम आर से लिखते हैं, थ्री परसेंट। और टाइम कितना है? टाइम टी, यानी कि पीरियड जिसे हमने पढ़ा है, टाइम, टाइम है फोर इयर्स, चार साल। तो चालीस हज़ार रुपया उसने चार साल के लिए थ्री परसेंट पर दिया है, उस पर हमने प्रॉफिट फाइंड करना है, नफ़ा फाइंड करना है, प्रॉफिट।
प्रॉफिट क्या है ये हमने फाइंड करना ना, प्रॉफिट इसको आई भी लिखते हैं, मार्कअप को, प्रॉफिट को हम आई से शो करते हैं, इसको हमने फाइंड करना है, ठीक है। We know that, formula लिखते हैं, फार्मूला हमने यही लिखना है, I equal to P R T. I क्या है, the profit है, या मार्कअप पढ़ते हैं या the profit पढ़ते हैं, ठीक है। तो इसको आई से पढ़ते हैं, principal multiply time multiply rate, P R T, ठीक है। ये फार्मूला इसका। प्रॉफिट, इसका फार्मूला है P multiply R multiply T, P R T, ठीक है। प्रिंसिपल अमाउंट पी कितना है, फोर्टी थाउजेंड, चालीस हज़ार रुपया। आर रेट, रेट क्या है, थ्री परसेंट। टाइम, टाइम है फोर ईयर्स, फोर्टी थाउजेंड। तो ये जो परसेंटेज का साइन है इसको ख़त्म करेंगे तो इसके डिनोमिनेटर में हंड्रेड आ जाएगा, थ्री के डिनोमिनेटर में हंड्रेड आ गया। ये परसेंटेज का सिंबल ख़त्म करने से थ्री के डिनोमिनेटर में हंड्रेड आ गया, मल्टीप्लाई फोर, ये टू ज़ीरो से टू ज़ीरो कैंसिल हो गई, four hundred multiply three multiply four. अब इन तीनों को आपस में मल्टीप्लाई कर लेंगे, तीन चार बारह, चार सौ को बारह से मल्टीप्लाई कर लेंगे, two zero zero two zero zero two four ज़ा एट, वन को ज़ीरो से मल्टीप्लाई किया ज़ीरो, वन को ज़ीरो से मल्टीप्लाई किया ज़ीरो, वन को फोर से मल्टीप्लाई किया फोर, ज़ीरो ज़ीरो एट फोर, तो ये आ गया फोर थाउजेंड एट हंड्रेड रुपीज़। तो नफ़ा कितना हुआ है, चार हज़ार आठ सौ रुपये मुनाफा हुआ है। दस, the profit is rupees four thousand eight hundred, तो ये उसको मुनाफा हुआ है, यही हमने फाइंड करना था। तो ये क्वेश्चन नंबर वन कंप्लीट हो गया।
Question number 2, Saud borrowed rupees 25,000 from bank at the rate of 6% per year for 3 years. Saud ने बैंक से पच्चीस हज़ार रुपये छः फीसद सालाना के हिसाब से तीन साल के लिए लिए। Find the markup of the bank. तो बैंक की मार्कअप की रकम मालूम करें। तो जो भी रकम हम बैंक से उधार लेते हैं उस पर जो इंटरेस्ट रेट दिया जाता है उसे हम मार्कअप कहते हैं। ठीक है, अगर हम कोई रकम बैंक को उधार दें या बैंक में जमा करवाएं तो उस पर जो बैंक हमें रकम देता है अजाफी उसे हम नफ़ा कहते हैं, प्रॉफिट कहते हैं। तो ये देखें, सऊद ने बैंक से पच्चीस हज़ार रुपया उधार लिया है। रेट क्या है? 6%। कितने साल के लिए लिया है? तीन साल के लिए। तो हमने इसका मार्कअप मालूम करना है। Question number 2, principal amount, यानी कि रकम जो हम उधार लेते हैं या बैंक को देते हैं उसे हम प्रिंसिपल अमाउंट कहते हैं। तो सऊद ने कितनी रकम उधार ली है? पच्चीस हज़ार रुपया प्रिंसिपल अमाउंट। तो ये है प्रिंसिपल अमाउंट। प्रिंसिपल अमाउंट को हम पी से जाहिर करते हैं। इसके बाद रेट क्या है? 6%। रेट आर 6% है। Time 3 years, time T 3 years. तीन साल के लिए उसने पच्चीस हज़ार रुपया छः फीसद रेट पर लिया है। तो हमने इसका मार्कअप मालूम करना है, यानी कि सऊद ने कितनी रकम जो बैंक को अजाफी रकम देनी है वो हमने मालूम करनी है। उसे क्या कहते हैं? मार्कअप। मार्कअप को भी आई से जाहिर करते हैं। ये हमने मालूम करना है। फार्मूला क्या है? वी नो दैट, फार्मूला हमें पता है ना। मार्कअप इक्वल है प्रिंसिपल मल्टीप्लाई पीरियड, यानी कितने टाइम के लिए, और रेट मल्टीप्लाई कर देना है पी आर टी। मार्कअप इक्वल है P multiply R multiply T time. P क्या है? प्रिंसिपल अमाउंट। प्रिंसिपल अमाउंट है पच्चीस हज़ार और रेट 6% और टाइम कितना है? 3 इयर्स।
परसेंटेज को ख़त्म करेंगे तो 6 के डिनोमिनेटर में 100 आ जाएगा। मल्टीप्लाई 3, 2 0 से 2 0 कैंसिल हो गई, 250 मल्टीप्लाई 6 मल्टीप्लाई 3, इन तीनों को आपस में मल्टीप्लाई कर लेंगे। 250 6 3 ज़ार 18, 250 को 18 से मल्टीप्लाई कर लेंगे। 8 0 0 8 5 ज़ार 40, 40 का 0 4 कैरी, 8 2 ज़ार 16, 16 और 4 ये आ गया 20, 0 5 2 0 0 5 4, तो ये आ गया 4500। मार्कअप कितना आ गया 4500। तो सऊद जो है ये इतनी रकम बैंक को अजाफी देगा, ठीक है, मार्कअप देगा 4500 रुपया। दस markup of the bank is rupees 4500। तो मार्कअप क्या है 4500 रुपये। तो यही हमने फाइंड करना था। तो ये क्वेश्चन नंबर 2 कंप्लीट हो गया। अब हम क्वेश्चन नंबर 3 सॉल्व करेंगे। Find the principal amount invested by Riaz in a business if he receives a profit of rupees 4200 in 3 years at the rate of 10% per year. तो हमने प्रिंसिपल अमाउंट को फाइंड करना है, यानी कि असल ज़र को फाइंड करना है। रियाज ने एक कारोबार में सरमायाकारी की, ठीक है, और उसको ये नफ़ा हासिल हुआ है, उसको 4200 रुपये मुनाफा हुआ है। कितने सालों के लिए उसने कारोबार किया है? 3 सालों के लिए। कितने परसेंट उसको रेट मिला है? 10%, ठीक है। तो ये हमने प्रिंसिपल अमाउंट फाइंड करनी है, तो इसको सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर 3, प्रिंसिपल अमाउंट हमने फाइंड करनी है। इसको हम पी से लिखते हैं। प्रॉफिट इसको हम आई से शो करते हैं। तो मुनाफा कितना है? 4200। टाइम कितना है? टाइम टी, टाइम है 3 इयर्स।
Rate, rate are ये है दस फीसद, दस percent. We know that formula क्या है प्रिंसिपल अमाउंट का, I equal P R T. I क्या है? प्रॉफिट, नफ़ा कितना है? चार हज़ार दो सौ रुपये। पी हमने फाइंड करना है ना प्रिंसिपल अमाउंट, तो इसको एज it is लिख लेंगे। आर रेट, रेट क्या है? दस परसेंट। टाइम कितना है? थ्री इयर्स। दस परसेंट क्या आएगा? दस के बटे में एक सौ आ जाएगा। परसेंटेज को ख़त्म करेंगे तो दस के डिनोमिनेटर में वन हंड्रेड आ जाएगा, मल्टीप्लाई थ्री। अब ये देखें ये वन हंड्रेड डिनोमिनेटर में ना इधर डिवाइड हो रहा है, दूसरी साइड पे मल्टीप्लाई हो जाएगा। Four thousand two hundred multiply one hundred, P multiply दस को तीन से मल्टीप्लाई कर लेंगे, ये आएगा थर्टी। ये इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, दूसरी तरफ डिवाइड हो जाएगा, इधर आके डिवाइड हो गया, इधर बच गया पी प्रिंसिपल अमाउंट। ठीक है, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कट गई, तीन एक तीन, तीन एक तीन, एक बच गया बारह, तीन चार बारह, ये ज़ीरो आ गई। ठीक है, ये कट गया इससे तीन से। एक सौ चालीस को एक सौ से ज़रब कर देंगे। पी इक्वल है वन फोर्टी मल्टीप्लाई वन हंड्रेड। ठीक है, प्रिंसिपल अमाउंट वन हंड्रेड को वन फोर्टी से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये इसके साथ थ्री ज़ीरो हो जाएंगे, वन टू थ्री। ठीक है, ये प्रिंसिपल अमाउंट क्या आ गई? फोर्टीन थाउजेंड। ठीक है, तो इतनी रकम वो अगर बिजनेस में लगाएगा तो उसको फोर थाउजेंड टू हंड्रेड रुपीज़ मुनाफा मिलेगा। ठीक है, तो इसको लिखते हैं दस प्रिंसिपल अमाउंट is rupees fourteen thousand. तो ये इसकी प्रिंसिपल अमाउंट आ गई, यही हमने फाइंड करना था। तो ये क्वेश्चन नंबर थ्री कंप्लीट हो गया।
अब हम क्वेश्चन नंबर फोर सॉल्व करेंगे। Ajmal invested some amount in a business. Ajmal ने कुछ सरमाया कारोबार में लगाया, यानी कि कुछ रकम जो है उसने बिजनेस में इन्वेस्ट की है। He receives a profit of rupees 27,000 at the rate of 12% per year for 3 years. Find his original investment. उसने तीन साल में बारह फीसद सालाना शरह से सताईस हज़ार रुपये नफ़ा हासिल किया। नफ़ा कितना है? सताईस हज़ार रुपये। और रेट क्या है? बारह percent. Time three years. Find his original investment. तो ओरिजिनल इन्वेस्टमेंट हमने फाइंड करनी है, यानी कि प्रिंसिपल अमाउंट हमने फाइंड करनी है। जो रकम उसने बिजनेस में लगाई है वो हमने फाइंड करनी है। ठीक है, तो इसको सॉल्व करते हैं। प्रॉफिट इसको हम आई से लिखते हैं, कितना है? सताईस हज़ार रुपया। रेट, रेट आर बारह परसेंट, रेट है बारह परसेंट। टाइम कितना है? टाइम है थ्री इयर्स, तीन साल। हमने प्रिंसिपल अमाउंट फाइंड करनी है, जो रकम उसने बिजनेस में लगाई है, इन्वेस्ट की है, वो रकम हमने फाइंड करनी है। उसको हम उर्दू में असल ज़र भी पढ़ते हैं। प्रिंसिपल अमाउंट, प्रिंसिपल हमने फाइंड करना है ना, इसको पी से शो करते हैं। फार्मूला लिखते हैं, we know that profit equal है P multiply R multiply T. तो पी क्या है? प्रिंसिपल अमाउंट, ये हमने फाइंड करनी है, इसको एज इट इज लिख लेंगे। नफ़ा कितना है? सताईस हज़ार रुपया। रेट, रेट कितना है? बारह परसेंट। टाइम कितना है? थ्री इयर्स। तो परसेंटेज को ख़त्म करेंगे तो बारह के डिनोमिनेटर में एक सौ आ जाएगा, मल्टीप्लाई थ्री। तो ये देखें वन हंड्रेड इधर डिवाइड हो रहा है, दूसरी साइड पे मल्टीप्लाई हो जाएगा। बारह को तीन से मल्टीप्लाई कर लेंगे तो ये आएगा थर्टी सिक्स। अब ये देखें थर्टी सिक्स इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, दूसरी साइड पे आके डिवाइड हो जाएगा।
इधर बच गया पी, इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं आर पी को इस तरफ लिख लें, इसको इस तरफ लिख लें। सताईस हज़ार और छत्तीस ये दोनों नौ पे कट सकते हैं, नौ चार छत्तीस, नौ तीन सताईस, ये तीन ज़ीरो बच गई, तीन ज़ीरो ऊपर लिख लेंगे, ठीक है। फिर ये वन हंड्रेड और फोर ये दोनों आपस में कट सकते हैं, फोर वन ज़ार फोर, फोर टू ज़ार एट, दो बच गया बीस, चार पाँच बीस, तो ये पच्चीस आ गया। पी इक्वल आ गया तीन हज़ार और पच्चीस, तीन हज़ार मल्टीप्लाई पच्चीस, इनको आपस में मल्टीप्लाई कर लेंगे। Zero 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 five three ज़ार फिफ्टीन, ज़ीरो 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 टू थ्री ज़ार सिक्स, ज़ीरो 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 फाइव वन और six seven, seventy five thousand rupees. Principal amount क्या है? सेवेंटी फाइव थाउजेंड। अजमल ने इतनी रकम बिजनेस में इन्वेस्ट की है। दस original investment is rupees seventy five thousand, ठीक है। तो ये क्वेश्चन नंबर फोर कंप्लीट हो गया। अब हम क्वेश्चन नंबर फाइव सॉल्व करेंगे। At what annual rate of markup would rupees six thousand eight hundred amount become rupees nine thousand forty four in eleven years. उसने कहा है मार्कअप की किस सालाना शरह पर छः हज़ार आठ सौ रुपये की रकम ग्यारह सालों में नाइन थाउजेंड फोर्टी फोर रुपये बन जाएगी। रेट हमने फाइंड करना है, ठीक है। इसको किस में फाइंड करना है? परसेंटेज में। ये जो अमाउंट है सिक्स थाउजेंड एट हंड्रेड ये बन जाती है नाइन थाउजेंड फोर्टी फोर। कितने सालों में? ग्यारह सालों में, इलेवन ईयर्स में। यानी कि पहले ये ग्यारह साल पहले ये अमाउंट थी, फिर ग्यारह साल के बाद ये अमाउंट बन गई है, इसमें नफ़ा शामिल हो गया है। तो हमने रेट फाइंड करना है, तो इसको सॉल्व करते हैं। Question number five, annual rate Annual rate, principal amount, principal क्या है? प्रिंसिपल है P equal 6800, time 11 years, 11 सालों में ये प्रिंसिपल अमाउंट जो है ये कितनी रकम बन जाती है? 9044। तो कुल रकम में से प्रिंसिपल अमाउंट को माइनस कर देंगे तो बाकी जो बचेगा वो क्या होगा? नफ़ा होगा। प्रॉफिट इक्वल है कुल रकम, कुल रकम कितनी है? 9044, इसमें से प्रिंसिपल अमाउंट सब्ट्रैक्ट कर देंगे 6800, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करें तो कितना आता है? 2244। तो ये इसका नफ़ा आ गया। प्रॉफिट फार्मूला लिखते हैं, we know that profit equal है P multiply R multiply T। Profit कितना है? 2244। तो प्रिंसिपल अमाउंट क्या है? 6800। रेट हमने फाइंड करना है, इसको एज इट इज लिख लेंगे। टाइम 11 ईयर्स, 11 लिख दिया। इसके बाद 2244, 6800 मल्टीप्लाई 11, तो ये आ गया 74,800 मल्टीप्लाई आर। अब ये देखें 74,800 इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, दूसरी साइड पे जाकर डिवाइड हो जाएगा। 2244 डिवाइड 74,800 इक्वल आर। इसको हम इस तरफ लिख लेंगे, इसको इस तरफ, ठीक है। 2244 डिवाइड 74,800 आर लिख लेंगे। अब ये देखें ये रेट आ गया है ना, रेट को हमने परसेंटेज में कन्वर्ट करना है तो इसको 100% से मल्टीप्लाई कर देंगे। मल्टीप्लाई 100% टू ज़ीरो से टू ज़ीरो कैंसिल हो गई। Two thousand two hundred forty four divide seven hundred forty eight percent. Two thousand two hundred forty four को सेवन हंड्रेड फोर्टी एट पे डिवाइड कर देंगे। Two thousand two hundred forty four divide seven hundred forty eight, तो ये आ गया तीन, तीन परसेंट। दस annual rate of markup is three percent, तो ये थ्री परसेंट रेट है, तो यही रेट हमने फाइंड करना था। तो ये क्वेश्चन नंबर फाइव कंप्लीट हो गया। अब हम क्वेश्चन नंबर सिक्स सॉल्व करेंगे। At what annual rate of profit would a sum of rupees five thousand eight hundred will increase to rupees seven thousand one hundred five in three years time. उसने कहा है किस सालाना शरह पर मुनाफा पाँच हज़ार आठ सौ रुपये की रकम तीन साल में बढ़कर सात हज़ार एक सौ पाँच रुपये हो जाएगी। किस सालाना शरह पर, यानी कि एनुअल रेट हमने फाइंड करना है, सालाना शरह फाइंड करनी है। मुनाफा प्रिंसिपल अमाउंट दी हुई है फाइव थाउजेंड एट हंड्रेड, ये बढ़कर कितनी हो जाती है थ्री इयर्स में सेवन थाउजेंड वन हंड्रेड फाइव। इसमें नफ़ा भी शामिल है, सेवन थाउजेंड वन हंड्रेड फाइव में ये तीन साल का मुनाफा शामिल है। ठीक है, पहले कितनी रकम थी पाँच हज़ार आठ सौ रुपये, तो ये कितनी हो जाती है सात हज़ार एक सौ पाँच रुपये तीन सालों में। तो हमने एनुअल रेट फाइंड करना है, तो हमने शरह फाइंड करनी है, सालाना शरह। Question number six, annual rate, rate हमने फाइंड करना है। प्रिंसिपल अमाउंट क्या है, प्रिंसिपल, प्रिंसिपल अमाउंट वो होती है जो हम किसी बिजनेस में इन्वेस्ट करते हैं। तो ये क्या है, प्रिंसिपल फाइव थाउजेंड एट हंड्रेड, प्रॉफिट, तो कुल रकम में से प्रिंसिपल अमाउंट को माइनस कर देंगे। टोटल अमाउंट कितनी हो गई है सेवन थाउजेंड वन हंड्रेड फाइव, इसमें से प्रिंसिपल अमाउंट को सब्ट्रैक्ट कर देंगे फाइव थाउजेंड एट हंड्रेड। नफ़ा कितना आ गया, इसको सब्ट्रैक्ट कर लें, seven thousand one hundred five minus five thousand eight hundred, तो ये आ गया रुपीज़ वन थाउजेंड थ्री हंड्रेड फाइव। तो ये इसका नफ़ा आ गया। इसके बाद टाइम कितना है, three years. Time, time T equal है थ्री इयर्स। फार्मूला लिखते हैं, we know that तो ये हमने फार्मूला लिख दिया। अब इसमें वैल्यूज़ को पुट कर देंगे। नफ़ा कितना है, प्रिंसिपल कितना है, 5800। रेट हमने फाइंड करना है। टी कितना है, टी है 3 इयर्स, 1305। 5800 को हम 3 से मल्टीप्लाई कर लेंगे। 5800 मल्टीप्लाई 3, ये आ गया 17400 मल्टीप्लाई आर। अब ये देखें 17400 इधर मल्टीप्लाई हो रहा है तो दूसरी साइड पे आके डिवाइड हो जाएगा। 1305 डिवाइड 17400 इक्वल एनुअल रेट। रेट को हम इस तरफ लिख लेंगे और इसको इस तरफ लिख लेंगे। तो ये एनुअल रेट को हमने परसेंटेज में कन्वर्ट करना है, तो इसको 100% से मल्टीप्लाई कर लेंगे। इसको 100% से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। 1305 डिवाइड 17,400 मल्टीप्लाई 100%। तो ये 20 से 20 कैंसिल हो गई। 1305 ओवर 174। 1305 को 174 पे डिवाइड कर देंगे। ये आ गया 7.5%। अब ये जो आंसर है ना, इसको हमने फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है, मिक्स्ड फ्रैक्शन में। तो इसका पहले डेसिमल रिमूव करेंगे, 75 डेसिमल की जगह पे 1 आ गया, इसके बाद 1 डिजिट है 10, इसको डिवाइड कर लेंगे। 75 को 10 पे डिवाइड कर लेंगे, 10 7 70, 75 माइनस 70 ये आ गया 5, 7 होल 5 और ये डिनोमिनेटर में 10 आ गया। 5 1 5, 5 2 10, 7 होल 1 ओवर 2 परसेंट। तो ये इसका एनुअल रेट आ गया, 10 एनुअल रेट।
एनुअल रेट क्या आ गया? Seven whole one over two percent. तो यही हमने फाइंड करना था। तो ये क्वेश्चन नंबर सिक्स कंप्लीट हो गया। Question number seven, how long would rupees fifteen thousand five hundred have to be invested at a markup rate of six percent per year to gain rupees two thousand seven hundred ninety. उसने कहा है पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये की रकम कितनी मुद्दत के लिए लगाई जाए। ये प्रिंसिपल अमाउंट क्या है? पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये। उसने कहा है ये रकम कितनी मुद्दत के लिए लगाई जाए, कितने वक्त के लिए लगाई जाए। At a markup rate of six percent, कितनी मुद्दत के लिए लगाई जाए कि छः फीसद सालाना शरह से नफ़ा दो हज़ार सात सौ नब्बे रुपये हो। नफ़ा कितना आ गया है? दो हज़ार सात सौ नब्बे रुपये और रेट क्या है? छः फीसद है। तो ये प्रिंसिपल अमाउंट है, हमने टाइम मालूम करना है, ठीक है, वक्त मालूम करना है कि कितने वक्त के लिए ये रकम लगाई जाए कि ये मुनाफा हासिल हो। और ये एनुअल रेट दिया हुआ है छः फीसद है। इसको सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, टाइम कितना है? टी। तो ये टी हमने फाइंड करना है। प्रिंसिपल पी, तो ये प्रिंसिपल अमाउंट कितनी है? Fifteen thousand five hundred. Rate R कितना है? सिक्स परसेंट। नफ़ा कितना दिया हुआ है? आई, ये कितना है? Rupees two thousand seven hundred ninety. Formula लिखते हैं, वी नो दैट नफ़ा कितना है? दो हज़ार सात सौ नब्बे रुपये। प्रिंसिपल अमाउंट कितनी है? Fifteen thousand five hundred. Rate लिख लेंगे, परसेंटेज को हम ख़त्म करेंगे तो ये सिक्स के डिनोमिनेटर में वन हंड्रेड आ जाएगा। मल्टीप्लाई टी two thousand seven hundred ninety, ये टू ज़ीरो से टू ज़ीरो कैंसिल हो गई। One hundred fifty five multiply six है, वन हंड्रेड फिफ्टी फाइव को सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आएगा नाइन हंड्रेड थर्टी, two thousand seven hundred ninety. ये नाइन हंड्रेड थर्टी इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, दूसरी साइड पे डिवाइड हो जाएगा।
equal T, इसको हम इस तरफ लिख सकते हैं ना, टी को इस तरफ लिख सकते हैं, टी को हमने इस तरफ लिख लिया, 2790 को इस तरफ डिवाइड 930, इसको इस पे डिवाइड कर देंगे, 2790 डिवाइड कर देंगे 930 पे, तो ये आ गया 3 ईयर्स। तो ये कितनी मुद्दत लगेगी, 3 साल लगेंगे, ठीक है। तो ये आ गया टाइम, तो यही हमने फाइंड करना था। तो ये क्वेश्चन नंबर 7 कंप्लीट हो गया। अब हम क्वेश्चन नंबर 8 सॉल्व करेंगे। How long would rupees 25,000 have to be deposited in the bank at 12% per year to receive back rupees 31,000? 25,000 रुपए की रकम बैंक में कितनी मुद्दत के लिए रखी जाए, यानी कि वक्त हमने मालूम करना है। ये भी क्वेश्चन नंबर 7 जैसा है, ठीक है। रेट कितना है, 12% to receive back rupees 31,000, तो वापस कितने रुपए मिले हैं बैंक से, 31,000, 31,000 रुपया मिला है। 25,000 रुपये उसने बैंक में डिपॉजिट किए थे, शरह ये है, और वापस उसको कितने रुपए मिले हैं, 31,000 रुपये। तो हमने मुद्दत मालूम करनी है कि कितनी मुद्दत के लिए उसने 25,000 रुपये बैंक में डिपॉजिट किए थे, कितनी देर उसने बैंक में ये 25,000 रुपये रखे थे, तो उसको 31,000 रुपये वापस मिले हैं। तो ये उसका रेट है, तो हमने वक्त मालूम करना है, टाइम मालूम करना है, ठीक है। तो इसको मालूम कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 8, टाइम टी, ये हमने फाइंड करना है। तो कितनी रकम उसने बैंक में रखी है, 25,000 रुपये। प्रिंसिपल अमाउंट यानी कि जो रकम बैंक में रखी जाए, ठीक है, 25,000 रुपये। रेट आर 12%, नफ़ा कितना हुआ है उसे, प्रॉफिट 31,000 में से 25,000 को सब्ट्रैक्ट कर लेंगे। इतनी उसने जमा करवाई थी, इतनी उसको बैंक से मिली है, तो कुल रकम में से 25,000 को माइनस कर देंगे तो ये नफ़ा आ जाएगा। तो ये आ गया 6,000 रुपीज़ नफ़ा, प्रॉफिट कितना आ गया, 6,000 रुपीज़। फार्मूला लिखते हैं, we know that प्रॉफिट इक्वल है P multiply R multiply T, इसमें वैल्यूज़ को पुट कर देंगे। प्रॉफिट कितना है 6000 रुपीज़, तो प्रिंसिपल अमाउंट कितनी है 25,000, रेट है 12%, मल्टीप्लाई टी, टी हमने फाइंड करना है 25,000। परसेंटेज को ख़त्म करेंगे तो 12 के डिनोमिनेटर में 100 आ जाएगा, मल्टीप्लाई टी, तो ये दो ज़ीरो से दो ज़ीरो कैंसिल हो गई। 250 को 12 से मल्टीप्लाई कर लेंगे, मल्टीप्लाई टी, 250 को 12 से मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया 3000, 3000 मल्टीप्लाई टी। अब ये देखें ये 3000 इधर मल्टीप्लाई हो रहा है, दूसरी तरफ आके डिवाइड हो गया। 6000 को 3000 पे डिवाइड कर दिया, 6000 को 3000 पे डिवाइड करेंगे तो ये आएगा 2, टी इक्वल आ गया 2 ईयर्स। इसको हम इस तरफ लिख लेंगे। तो मुद्दत आ गई 2 साल, 10 टाइम इज 2 ईयर्स। तो यही हमने फाइंड करना था। तो ये सवाल नंबर 8 मुकम्मल हो गया और इसी के साथ Exercise 1.21 भी कंप्लीट हो गई। और अगर आपको इसमें कोई डाउट हो तो आप लाजमी कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। And thanks for watching this video. खुदा हाफिज़।